काते हैं रिष्टे और मारी दाओं को हमेशा ध्यान से निवानी पड़ती है अगर थोड़ी सी चुक हो जाए तो वरिष्टा आकसर तूटकर बिखर जाया करता है। आज की घटना में बिल्कुल ऐसा ही है एक दमाज जो अपने सस्रॉाल जाता है और अपनी सास की रजाई मे जाकर सो जाता है। तो नमस्कार अदाब, सची का दूस्तों मैं करन राज आप देख रहें नोकिया प्राद। ये घटना जो है 36 गड़ के राइपूर की है। वहीं के रहने वाली दमांती भारगप जिसकी उम्र 38 साल थी। दमांती भारगप की जो पती था अस्तोस जिसकी उम्र 19 साल थी। वह अभी इंटर की पढ़ाई कर रही होती है। जो दमांती थी गाउं के ही मुख्या के हाँ काम किया करते थी। उसकी खेती बाली को समाला करते थी। जो अस्तोस था कानपूर में रहकर इतने भी पैसे कमाता अब अपने घर की खर्चे के लिए व बहुत ही खराब थी। एक समय ऐसा था कि आज खाने को हैं कल खाने को नहीं तरहता था। एसे इस्तिदी से बजो परिवार था बगुजर चुका था। जिसकारण से जो अस्तोस अपने दोनों बच्चों और अपनी पत्नी को गाउं में छोड़कर वह सहर कमाने के लिए ग बताए हो तो मेरा बेटा जिसका नाम राजु है उम्र 18 साल है वह साधी लाइक हो चुका है अब मैंने तुम्हारी बेटी का तस्बीर हो था खुबसूरत है तो क्यों न हम दोनों समधी बन जाए जैसे ही अस्तोस इस बात को सुनता है वह करता है कि उसकी बेटी कोमल जो है जिसकी उम्र 19 साल महाज है वह भी साधी नहीं करना चाहता लेकिन जो अस्तोस का जो दोस्त था वह करता है कि अगर वह साधी कर लेगा तो उसके घर में कोई पैसे की कमी नहीं है और समय समय पर वह उसकी मदद भी करता रहेगा जो वह चाहता है कि उसके घर की जो बहु बने वो अबियादी खूबसूरत हो जो अस्तोस था तो पहले तो अपने दोस्त की बातों को मना करता है लेकिन काफी देर दोस्त था वह इस बात को कई बार दोहराता है जिस कारण से अस्तोस था वह तैयार हो जाता है कोमल की साधी राजु से कराने के लिए पर एक महीने बाद ज दोनों जो थे जब अपने अपने गाउं पहुंच जाते हैं अस्तोस अपनी पत्नी को सारी बातों से अभगत कराता है दमंती से कि कोमल की साधी जो है मेरे एक दोस्त जिसका बेटा राजु है उसे साधी मैंने ताई कर दी है जो दमंती थी इस बात को सुनती है तो पहले तो खुस नहीं होती वह करते है कि उसकी उम्र जो है कोमल की वह महज 19 साल है वह कुदी नभी पढ़ना चाती है तो उसे पढ़ने दीजिए लेकिन जो अस्तोस था वह करता है मैंने जबान दे दी है मैं जबान से पीछे नहीं अटूंगा और कोमल की साधी तो अब होकर ही रहेग इस बात को सुनकर जो दमनती थी वह मुस्कुराती है और कहती है ऐसी कोई बात नहीं जिसे आप बुरा मान रहे हो मैं बस यही करना चाह रही थी कि कोमल जो है अभी कापी छोटी है जो अस्तोस था वह करता है कि तुम समझ नहीं रही हो वह उम्र लाइक हो सकी है साधी की उम्र उसकी हो चुकी है जो उसकी साधी कर देने में फाइदा है जो वह एक भी रुपे देज में नहीं ले रहा इस दोस्त के पास स्कॉछ ले करता है और करता है कि साधी की तारीकि कर लेनी चाहिए पंडित को बुलवा कर अच्छी तारीक हम लोग बठा लेते हैं जो अदर दोस्त था भा भी करता है ठीक है बहुत ही जल्द मैं जो हूँ बता दूगा कि किस तारीकों हम लोग जो है वह साधी करेंगे अपने बेटे राजु आ और कोमल की और किस होटल में तो हम लोग के घर से नहीं जाती है होटलों में ही साधी होता है तो हम लोग का घर वह सही से चलता है इस बात को सुनकर अस्तोज था करता है कि ठीक है आपकी जैसी मर जी बस मेरी बेटी खुजी से रहनी चाहिए जो अस्तोज का दोस्त था वह करता है कि तुमें इस बात की च अस्तोस था कोमल कापिता, वह बहुत ही ज़ल्द आपके पास कॉल करता हूँ, करीब दो दिन बीच जाते हैं, जो अस्तोस भारगक था, वह अपने दोस्त के पास कॉल करता है, और बताता है, कि साधी जो है, वह फिक्स कर दी है, 15 नवंबर 2015 को, जो अस्तोस का दोस्त था, व वह झाता है, और होटल तो क्या कोई आपने पसंद कर लिया है, अस्तोस भार बहुत है, कि नहीं, मैंने तो कोई भी होटल अभी नहीं देखा है, इस कारण से, जो अस्तोस का जो दोस्त था बहुत करता है कि क्यों ना कानपूर के ही होटल में साधी करने नी चाहिए जो अस्तोस था पहले तो कुछ सोचता है और करता है कि उसका घर 36 गड़ है और काफी दूर है इस बात को सुनकर जो अस्तोस का जो दोस्त था करता है कि कोई बात नहीं मैं यहां जो है बाद सारा चीत देख लूँगा बैस तुम अपने परिवार के साथ उस होटल में पहुंच जाना और साथी हम लोग जो है वह होई कि पास के मंदिर में दुम दाम से अपने दोनों बच्चों को कर देंगे जो अस्तोस था इस बात को सुनता है पहले तो उसे मन नहीं होता है लेकिन जो दमनती थी वह काती है कि जब आप जवान देही चुके हो साथी करने के लिए इसमें सोचना क्या है चली हम लोग जो है कानपूर में ही जाकर राजू से साधी कर लेंगे और मैं भी अपने दमात को देख लूँगी जो अस्तोस था वह अपनी पत्नी दमनती की बातों को सुनता है तो वह काता है ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी इतना कहते हुए जो अ अपनी पत्नी के साथ वह कानपूर होटल में पहुंचता है पहुंचने के बाद वह अपने दोस से मिलता है और जो राजू था वह जैसे ही अस्तोस को देखता है वह चरनासपर्स करता है और अपनी सास दमनती को देखता है तो वह देखता ही रह जाता है और कहता है आप जा चुका था दमन्ती जो थी पूछती है कि तुम कौन हो जो लड़का था वह बताता है कि उसका नाम राजु है और अस्तोस अंकल जो है वह उसके पिता का दोस्त है जैसे ही इस बात को दमन्ती सुनती है वह करती है कि जिसके बारे में तुम बात कर रहे हो तुम्हारे पित बस इतना ही कहा कि आप बेहदी खुबसूरत दिख रही हैं। आपका लगता उम्र लगता नहीं है कि आप अस्तोस चंकल का आप पत्नी हैं। इस बात को सुनकर दमन्ती जो थी बहा मुस्कुराती है और कती है ऐसी बाते ठीक नहीं हैं। जो चलो अंदर होटल में चलते इतना कहते हुए जो राजू था अपनी सास दमन्ती के साथ अंदर चला जाता है। करीब रात के एक बज़ रहे होते हैं जो सभी परिवार थे राजू और कोमल की साधी बेदी धुमधाम से वहीं के पास के मंदिर में कर देते हैं। वहीं पर खाने की बेवस्ता उसी होट पी लेता है और अपने पत्नी के कमरे में पहुंचता है तो देखता है कोमल के पास पहुंचता है और अपनी पत्नी कोमल से प्यार करना सुन कर देता है। जो राजु था बहा कापी ज्यादा सराप पीचु का था, बहा कोमल को बेड पर सोने को कहता है और बुके बेडिया के तरह अपनी पत्नी तूट फरता है, जो गुशा करने लगती है, चुलाने लगती है कि आइसा ना करे, बहा भी कापी सोटी है, लेकिन जो कोमल थी वा इस सबातों को अंदेखा कर रहा होता है अंसुना कर रहा होता है और रात बीच जाती है अगली सुबह होते ही जो कॉमल के माता पिता थे अस्तोस और दमन्ती वो अपने घर वहां से राइपूर के लिए निकल जाते हैं कॉमल जो थीब अपने पती राजु के साथ और अपने जो कुमल थी वह इन सब बातों को किसी से कह नहीं रही होती है, उसे लग रहा होता है कि सायद वह किसी दिन वसाही रास्ते पर चले आएगा, आवा समझ जाएगा, कि इस तरीके से कभी अपनी पत्नी से प्यार नहीं करने चाहिए, लेकिन दिन बित रहे थे, जो राजु था वह इस तरीके से करता जा रहा होता है, कमल को अब रहा नहीं जाता तो वह अपनी मा दमन्ती के पास कोल लगाती है और कहती है कि मा तुम कैसे लड़के से मेरी सांधी करवा दी हो, जो जब भी वह मेरे कमरे में आता है, वह भूके बेड़े के तरह तूट पड़ता है, जो कोमल्थी अपनी माकवी बातों को सुनती है तो बैह कुछ देर के लिए इससा बातों को मान लेती है और ऐसे ही है सिलसिला जो था हर दिन का हो रहा होता है एक दिन साम के चार बज रही होते हैं जो राजु थाब अपने बगीचे में ठहल रहा होता है और उसे लगता है कि वो से अपनी सास दमन्ती के पास कोल लगानी चाहिए, बात करनी चाहिए, जो राजुताब अपनी सास के पास कोल लगाता है और करता है, कि सासु मा आप जो है बहुत दिनों से कोल नहीं कर रही हो, और हमें भी जो है बहुत दिन हो चुके हैं, आपको द जब मरजी हो तब चले आओ जो राजु था वगकता की हमलु जो है कल ही वहाँ पर पहुंचेंगे लेकिन आपको जो है कोमल को नहीं बतानी है कि मैं खुद आपको कॉल करकर कर आओं कि मैं आपके पास आ रहा हूं जो आपने खुद बुलाया है ये बताना जो दमन्ती थी वह करती है कि ठीक है आप जैसा कर रहे हो वैसा ही मैं कोमल को कह दूंगी इतना कहते हुए वह कोल को रख देती है अगले दिन सुबह के आठ बज रहे होते हैं जो राजु था वह अपनी पत्नी कोमल के साथ कानपूर से निकलता है ट्रेन पर बैठ बीद जैसकर 36 घड़ के राइपूर पहुंच जाता है वहाँ पर पहूंचने के भाद वह एक और बैठता है और अपनी सुस्रॉण Π Hero फोरी के पास और यह उसका घो की दोस्तों साथ वहाँन पर कंचे खेल रहा आ है इससर इसको देख कर जो राजु था वह अपने शाल को आवाज लगाता है जैसा ही कोमल को अपने भाई पर नजर पड़ती है वह तुरंत अपने पर्स से कुछ पैसे को निकालती है और अपने भाई को देते हुए करती है कि जाओ तुम जो है अपने दोस्तों के साथ कुछ मिठाईयां कुछ चौकलेट बगरा खालो जो कोमल का भ जो दमन्ती थी वह वहीं पर खाट को लगाती है और राजु और कोमल वहीं पर बैड़ते हैं कोमल जो थी वहीं पर अपने पतिक साथ बैची होती है तो दमन्ती जो थी करती है कि तुम जो है अपने माई के आई हो जहां पर तुम्हारा बच्पन भीता है तुम्हें किस ब तब ही जो कोमल थी वह अपने पती राजु से करती है कि क्या तुम भी चलोगे मेरी चाची के हाँ लेगें जो राजु था वह करता है कि नहीं मुझे अराम करना है कापी ज्यादा ठक चुका हूं इतना का कर जो राजु था वह वही पर बैठा वाता है कोमल वहां से चली जा और चलते ही, जो राजु था, बहु उर्ता है, और अपनी सास के हाथों को पकड़कर बहु कमरे पर मेर लेकर चला जाता है, और अपनी सास से काता है, कि आपको जब से देखा है, आपकी यादे में हमेशा मैं खोया हुआ रहता हूं। कभी भी पैसों की कमी नहीं होने दूँगा, कोई चीज की भी कमी नहीं होने दूँगा, इस बात को सुनकर राजु की जुसास दमन्ती थी वह तयार नहीं होती है, जो राजु था बहुत करता है कि उसे प्यार करता है, अगर वह उसे प्यार नहीं देगी तो वह कोमल को भी छोड़ देगा, तलाक देदेगा, जैसे ही उसकी बेटी पर यह बात आती है, तो दमन्ती जो थी बह ओई पर चूप चाप से खड़ी हो जाती है, और करती है, यह कैसी बाते आप कर रहे हो, जो राजु था, बह करता है कि मैं जो हूँ, आपकी बेटी कोमल से, जो दमन्ती थी इस बात को सुनती है, बह करते है कि आपके इच्छा क्या है, जो बताइए, मैं आपकी पूरी कर दूँगी, जो राजु था, बह करता है कि मुझे आपसे प्यार है, और मैं आपके साथ समन बनाना चाहता हूँ, जैसे इस बात को दमन्ती सुनती है, बह करते है कि ठीक है, लेकिन जो है आपको हमेशा मेरे ख्यालों को ध्यान में रख करनी होगी, और किसी से ये बाते जो है, वह नहीं कहनी होगी, जो राजु था, बह मुश्कुराता है, और कता ये कैसी बाते आप कर रही हो, मैं खुश से कभी अपने बारे में किसी तर कहूंगा क्या, जो दमन्ती थी, बह करते है, ठीक है, चलो दरवाजे को बंद करो, आतुमें जो करना है, वह कर सकते हो, जो राजु था, बहत प्रन्त दरवाजे को बंद करता है, और दमन्ती और राजु दोनों एक दुसे से प्यार करना सुरू कर देते हैं, और एक दुसे के साथ समन बनाना सुरू कर देते हैं, उस दिन के बाद ये जो सिलसिला था, हर दिन का होच राता, एक साम के करीब चा बज़ रहे होते हैं जो कॉमल थी वह अपने सहीलियों के पास गई हुई थी और राजू अपनी सास दमन्ती से प्यार करने में लगा हुआ था तभी घर पर कॉमल पहुंचती है कॉमल की आवाज को सुनकर जो राजू और कॉमल की जो मा दमन्ती थी वह रूम से बाहर निकलत दोने पसीने पसीने होचुके थे, जैसे इस दीरिष को कोमल झाती है, वह समझ जाती है कि वह उन दोनों में क्या खिच्ड़ी पकड़ा है, कोमल जो थी अपने मा की और देखती है और करती है कि तुम दोनों को इतना पसीना क्यों आ रहा है, राजु अपनी पत्नी कोमल की बातों को जैसे ही सुनता है वह तड़ाक से जवाब देता है कि कमरे का पंखा खराब हो चुका था इस कारण से गर्मी बहुत लग रही थी और पंखा ब्राने में लगा हुआ था जो कोमल थी इस बात को सुनती है, तो वह मान जाती है, और वह घर के काम काज को करना सुरू कर देती है, रात के करीबे दो बज रहे होते हैं, जो कोमल थी वह अपने पती के साथ अपने कमरे में सो रही होती है, करीबे रात के धाय बज रहे होते हैं, जब ही कोमल की जो आके इस देसको देखकर कॉम्ल जीटी उटती है और बरांडे में पहुंचती है तभी कुछ आवाजे उसके मा के कमरे से आना सुरु हो जाती है जो कोम्ल जीटी आपने मा के कमरे के पास पहुंचती है तो दरवाजा जो था बहा हलका सा खुला हुआ था उस दरवाज से जब भा जागती है तो देखती है कि राजु जो है बहा अपने ही सास दमन्ती के साथ अपती जनक सिती में है जैसे इस दुरिश को जो कोमल थी बहा देखती है बहा तुरंत कमरे में पहुंच जाती है और अ करते हैं जो राजुता है बहुत करता है कि अगर तुम इे बाते किसी से के दोगी तो मई तुम्हें तलाक uh चो softy कमरे से बाहर निकलती है और दर्वाजे को लुक कर देती है जो राजुता हमाइससे को छोलने के लिए कर वहीं के पास के थाने में पहुँँच जाती है और वहाँ पर कम्प्लेंदार कराती है, अपने पती और अपनी मा के खिलाप कि उसकी जिन्री गी जो है उन दोनों ने खराब किये, पुलिश जो थी तुरंट कोमल की बातों को मान कर तुरंट उसके घर पर पहुंचती है, और तो राजू के पिता को भी कौल कर देती है, अपने सा सिल के पास की, कौल कर बता देती हैं सारी बातों को, दोनों भी उस स्थाने में अगले दिन पहुंचते हैं, जो पुलिस थी, उन दोनों को जएल की सलाओकों के पीछे बेज़ देती है, तो दुश्तों इस घटना में आ आर पसीने पसीने होकर निकलते हुए तो वह अपने पती पर उसे ध्यान देना चाहिए था, या फिर राजू की गलती थी, कि जब उसकी पत्नी होते हुए, वह अपने इस पवित्र रिष्टे को जुह है कलंकित किया।